फिल्म शुरू होती है और हमारे मेन करेक्टर कूकू और नैना को दिखाया जाता है जो बचपन से ही एक दूसरे से प्यार करते हैं और जैसे जैसे ये लोग बड़े होते जाते हैं इन दोनों का प्यार और भी गहरा होते जाता है फिर बाद में कॉलेज हो जाने के बाद कूकू बहुती यूनिक तरीके से नैना को शादी के लिए प्रोपोज करता है और नैना भी उसका प्रोपोजल एकसेप्ट कर लेती है फिर हम देखते हैं कि इन दोनों की शादी होती है और शादी में इन दोनों की सारी फैमिली आई ह शादी में कुकू की फैमिली भी होती है जो इस फिल्म के दूसरे मेन केरेक्टर्स है यानि कुकू के पैरेंट्स और कुकू की बहन कुकू के डैट का नाम होता है भीम और मॉम का नाम होता है गीता और उसकी जो बहन होती है उसका नाम होता है गीनी खैर फिर इनकी शादी हो इक दूसरे से दूरी बनाना चाहते हैं, यह दोनों एक दूसरे के साथ जादा बात भी नहीं करतें, और जादा time spent भी नहीं करते, यहा तक कि इन दोनों की anniversary होती है, anniversary के दिन भी यह लोग एक दूसरे से बात नहीं करतें, बलके आपस में जगड़ा कर लेते हैं फिर जगड़ा करने के बाद ये दोनों decide करते हैं कि साथ में divorce लेने का यानि अब इन दोनों की शादी पूरी तरह से तूटने वाली है लेकिन कूकू कहता है कि हम divorce लेंगे लेकिन थोड़ा समय रुख जाने के बाद क्योंकि कूकू की बहन गिनी की शादी होने वाली होती है इंडिया में इसलिए ये लोग शादी अटेंड करने के बाद ही divorce लेंगे फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि कूकू और नैना इंडिया आ जाते हैं कुकू की बहन गिनी की शादी अटेंड करने के लिए फिर इसके बाद हमें कुकू की फैमिली का सीन दिखाया जाता है जहां उसके पैरेंट्स एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं इन दोनों के बीच में मुहबत बहुत ही जादा होती है ये देखके कुकू और नैना भी शर्मा जाते हैं और एक दूसरे के लिए ये लोग अफसोस भी करते हैं क्योंकि इन दोनों के बीच भी पहले ऐसे ही प्यार हुआ करता था लेकिन अब इन दोनों के बीच में वो प्यार नहीं है और ये दोनों डिवोस लेना चाते हैं फिर अगले दिन हम देखते हैं कि नैना को आफिस की तरफ से कॉल आता है जहां उसे पता चलता है कि उसका प्रोमोशन हो गया है और उसे नियोक जाना पड़ेगा जल्दी फिर इस पर नैना अपने हस्बेंट कूकू को बताती है कि मुझे नियोक जाना पड़ेगा इसलिए तुम घर पर बता दो कि हम दोनों डिवोस लेने वाले है ताके मैं अकेले नियोक चले जाओ जिस पर कूकू कहता है कि मैं अभी घर वालों कैसे बताओ पहले शादी हो जाने तो जिस पर नैना कहती है कि शादी तक बहुत देर हो जाएगी मुझे फॉरन नियोक जाना है क्योंके आफिस वालों का अर्जेंट कॉल आया है पिर अगले सीन में हम देखते हैं कि रात में कूकू अपने फादर के पास आकर बैठता है डिवोस वाली बात करने के लिए वो अपने फादर से डिवोर्स वाली बात करने के लिए दारू भी लेकर आता है ताके दारू पीते पीते वो अपने डैट को पूरी बात बता सके लेकिन दादू पीने के बाद नशे की हालत में कूकू अपनी बात रखता उससे पहले उसके डैड यानि भीम नहीं अपनी बात रख दी और कूकू से कहते हैं कि वो उसकी मॉम से डिवोस लेना चाहते हैं क्योंकि अब उसकी मॉम से उन्हें उतना प्यार नहीं है इसलिए व जाइफ जादा दिनों तक नहीं ठीकेगी अपने डैट के मुझ से ये बात सुनकर कुकू बहुत जादा शोक में आ जाता है क्योंकि यहाँ पर तो वो अपने डिवोस की बात करने के लिए आया था लेकिन अब उसे पता चल रहा है कि उसके पैरेंट्स का ही डिवोस होने वा जाते हैं एक ठेटर में ठेटर में एक फिल्म चल रही होती है जब हम देखते हैं कि ये दुनों ठेटर में जाकर बैठते हैं तो वहाँ पर एक महिला भी आ जाती है दोस्तों ये महिला का नाम मीरा होता है और ये कुकू की टीचर हुआ करती थी फिर यहाँ कुकू के आता है और कूकू वहाँ से उठकर चला जाता है अब कूकू और भी ज़्यादा परिशान हो जाता है क्योंकि एक तरफ उसकी खुद की शादी तूट रही होती है और दूसरी तरफ उसके पैरेंट्स भी अब साथ में नहीं रहना चाते है यानि वह और भी ज़्यादा मुसी की मीटिंग होती है जहां पर कूकू नैना और उसकी मॉम होती है यहां पर कूकू की मॉम बताती है कि शादी में एते लड़ाई जगड़ा होते रहते हैं लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि दो हस्बेंड और वाइफ एक दूसरे से डिवोस ले ले और हमेशा के लिए अलग ह जाए वो यह सब इने बात बता रही होती तब ही हम देखते हैं कि इनकी मीटिंग में जूड़ जाते हैं इनके हस्बेंड भीम यानी कूकू के फादर जब भीम वहाँ पर आते हैं तो गीता उनसे कहती है कि तुम अपने बच्चों को समझाओ देखो यह लोग डिवोस ले लेकिन तुम लोग डिवोस मत लो एक दूसरे से बरदाश करो और दूसरे से प्यार करो जब अपने डैड की बात सुनता है कूकू तो उसे भूदा गुस्ता आ जाता है और उपने डैड से कहता है कि डैड तुम यह बात तो मत बोलो क्योंकि तुम खुद मौम से डिवोस लेना चाते हो और तुमारा खुद एक औरत के साथ अफेर चल रहा है और दोस्तों जब यह बात उसकी मौम यानी गीता को पता चलती है तो वह बहुत इतार तूड़ जाती है और वहीं पर खड़े होकर रोने लगती है क्योंकि यह सारी बात उसकी मौम को नहीं पता होता ह उसके मौम को नहीं पता होता कि उसका हस्बेण उसके साथ डिवोस लेना चाहता है और उसका अफेर भी चल रहा है तो जब उसकी मौम रोना शुरू कर देती है और कुकु को और भी दाता गुस्सा आता है तो भीम वही पर हट अटक करता है ताकि उसे इन सबके सवालों का जवाब ना देना पड़े जब वो heart attack का नाटक करता है तो उसकी family बहुत यदा consult हो जाती है और उसे फटा-फट hospital में लेकर जाते हैं लेकिन आप लोग को बता दू कि यहाँ किसी को नहीं पता चलता है कि भीम ने एक जूटा heart attack का नाटक किया सबको लगता है कि उन्हें सही में heart attack आया है और सारे लोग परिशान होते हैं खैर फिर बात में कूकू भी अपने डैट के पास आता है और उनसे माफी मांगता है कहता कि मुझे इस तरह आप पर चिलाना नहीं चाहिए ता मेरी वज़े से ही आपको heart attack आया है फिर इसको आप हम देखते हैं कि डॉक्टर भी भी भीम को यानि कूकू के father को discharge कर देते हैं और घर जाने की permission दे देते हैं और घर पर आने के बाद हम देखते हैं नैना भी अपना नियोक वाला offer ठुकरा देती है और अपने office वालों से कहती है कि यहाँ पर घर पर बहुत जादा problems आ रही है इसलिए वो अपने घर वालों को छोड़ कर नियोक नहीं आएगी और दूसरी तरफ भीम और गीता की दूरिया भी बढ़ जाती है फिर अगले सिन में हम देखते हैं कि गीता अपने husband भीम से कहती है कि तुमारी जो girlfriend मीरा है मैं उससे मिलना चाहती हूँ मुझे उससे कुछ बात करनी है फिर अगले दिन हम देखते हैं कि यह लोग मीरा को एक मंदिर में बुलाते है जहां पर यह पूरी family होती है और मीरा होती है फिर तभी इन दोनों के बीच में बात होती है तुम मेरे husband को लेकर जा सकती हो और मेरी बेटी गीनी की शादी हो जाने के बाद हम दोनों एक दुरसे से officially divorce भी ले लेंगे फिर इसके बाद गीता अपनी बात वापस से continue करती है और कहती है कि हाँ अगर तुम मेरे husband के साथ रहना चाहती हो तो तुम्हें कुछ काम करने पड़ेंगे तुम्हें मेरे husband को time to time दवाई देना पड़ेगा और उन्हें सुबा उठते ही नाश्ता भी देना पड़ेगा और वो हमेशा गरम रोटी ही खाते है उन्हें ठंडी रोटी ये सब पसंद नहीं है ये सब बात बोलकर गीता वहाँ से उठकर चली जाती है फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि उसी रात भीम अपना सामान लेकर मीरा के घर पर पहुँच जाते हैं उसके साथ रहने के लिए लेकिन मीरा भीम को मना कर देती है साथ में रहने के लिए और कहती है कि मैं एक independent woman हूँ, मैं बहुत पहले साही अकेले रहती है, और मुझे अकेले रहना पसंद है, मैं किसी और के वज़े से अपना schedule change नहीं कर सकती, और अपना रहे से चेंज नहीं कर सकती, मैं तुम्हें time to time खाना नहीं दे पाऊंगी, और तुम्हें गरम रोटी बना कर नहीं दे पाऊंगी इसलिए हम दोनों का साथ में रहना सही नहीं है और जिस तरह से तुम्हारी वाइफ ने आज बात की थी मुझे लगता है कि वो तुम्हारे लिए डिजर्विंग है वो तुमसे बहुती दाता प्यार करती है इसलिए तुम दोनों साथ में रहो फिर हम देखते हैं कि वहाँ से मीरा अपने घर में चली जाती है और भीम को अपने घर में आने भी नहीं देती भीम अपना सामान लेकर ही वहाँ से निकल जाता है मीनवाइल आज मंदिर में जो कुछ हुआ उसकी वज़े से कुकू और नैना पहले से ही अपसेट थे इसलिए घर में आने के बाद इन दोनों के बीच में भी लडाईया शुरू हो जाती है इन दोनों के बीच में बहुत ही जादा गहरी वड़ी लडाई होती है ये दोनों एक दूसरे को नीचा दिखाते है एक दूसरे को ताना मारते है और कहते हैं कि हमारी शादी खराब हुई है तो सिब तुमारी वज़े से यानि ये दोनों एक दूसरे को भी ब्लेम करते है तबी कुकु के डैड यानी भीम का फोन आता है और अपने बेटे को बुलाते है फिर एगले सीन में हम देखते हैं कि रोट के किनारे भीम अपना समान लेकर बैटे है और वहीं पर कुकु आता है तो कुकु जब पूछता है कि आप यहाँ पर क्यों बैटे है इस पर उसके ड धर भी वापस नहीं आ सकता कि कि तुम्हारी मॉम उससे बहुती जादा नाराज है यह बात सुनकर कुकु बहुत जादा खुश हो जाता है और कहता है कि डैड आप टेंशन मत लो मॉम को मैं मना लूँगा आप दोनों बस एक दूसरे के साथ वापस से मिल जाओ एक दूसर दर गए हैं डैड मीरा के साथ नहीं बलके आपके साथ रहना चाहते हैं फिर हम देखते हैं कि भीम भी अपनी वाइब गीता से माफी मांगते हैं और गीता भी अपने हजबन भीम को माफ कर देती है फिर गीता बताती है कि इनकी जो दो तीन दिन में एनिवरसरी आने वाली इसमें गीता और भीम दोनों साथ में दोबारा फेरे लेंगे और दोबारा नई शुरुआत करेंगे फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि इन दोनों की शादी हो रही होती है दोबारा और सब बहुत जादा खुश होते हैं तब ही कूकू और उसका दोस ये दोनों मिलकर एक जलाने की कोशिश करते हैं विडियो कॉल में ये लोग मीरा से कहते हैं कि देखो मेरे फादर ने मेरी मौम को चुनाएना की आपको जिस पर मीरा हस्ती है और कहती है कि असल में तुमारे फादर ने मुझे नहीं ठुकरायावल कि मैंने तुमारे फादर को ठुकरा दिया वो मे पारे फादर ने हाट अटेक का जूटा नाटक किया था, उन्हें कोई भी हाट अटेक नहीं आया था, फिर मीरा की सारी बार सुनकर कूकू को बहुत जादा गुस्सा आता है, और उसे रियलाइज होता है कि उसका बाप कितना बड़ा कमीना और जूटा है, इसलिए वो गुस गीता भी अपने हस्बेंड के साथ दूर हो जाती है, और अपने हाट में से रिंग निकाल देती है, क्योंकि उसे अब भीम के साथ कोई भी रिष्टा नहीं रखना होता है, और रही बात कूकू और नैना की इन दोनों के बीच में तो पहले से प्रोब्लम्स थी, इसलिए नैना भी कूकू के घर छोड़ कर अपने घर चली जाती है, यानि एक हिसाब से अब इन चारों के लाइफ पूरी तरह से खतम हो जाती है, बरबाद हो जाती है, क्योंकि कूकू और नैना भी अलग हो जाते हैं, और गीता और बीम इन दोनों के बीच में बात चित बंद हो और ये दोनों भी एक दूसरे से अलग होने ही वाले होते हैं फिर ऐसे ही ये चारे लोग एक दूसरे की बीना थोड़ा समय गुजारते हैं और इन सब को रियलाइज भी होता है फिर एगले सीन में हम देखते हैं कि ये चारों लोग कोट में जमा होते हैं जहां पर ये चारों एक दूसरे से डिवोस लेने केलिए आय होते है यहाँ पर गीता और भीम दोनों एक दूसरे को डिवोस दे देते हैं लेकिन जज अपना फैसला सुनाता है और कहता है कि मैं तुम दोनों को 5 महिने का टाइम दे रहा हूँ तुम लोग 5 महीना साथ में रहो अगर फिर भी कुछ नहीं हुआ तो मैं तुम दोनों को डिवोस दिला दूँगा फिर डिवोस लेने का अगला नंबर आता है कूकू और नैना का तो नैना उठती है डिवोस लेने के लिए लेकिन कूकू भी उठता है और उसे रोकता है कहता है कि मैं तुमसे डिवोस नहीं लेना चाहता है मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ फिर हम देखते हैं कि इन दोनों के बीच में एक emotional scene होता है और कूकू वापस से नैना को अपने college वाले तरीके की तरह वापस से propose करता है शादी का यानि उसे मनाने की कोशिश करता है फिर हम देखते हैं कि नैना कोट में ही कूकू की बात मान जाती है और उसे हग करती है यानि अब ये दोनों वापस से एक दूसरे से प्यार करने लग जाते हैं और ये दोनों अब डिवोस नहीं लेते फिर इसके बाद वाला सीन हमें दिखाया जाता है कि नैना और कूकू दोनों एक दूसरे से वापस मिल चुके हैं दोनों के बीच में वापस से प्यार जाग चुका है और ये लोग जा रहे हैं नियोक क्योंकि नैना को अपने ओफिस के लिए नियोक जाना होता है और रही बात गीता और भीम की तो भीम अपने बेटे कुकु से कहता है कि तुम हम दोनों की टेंशन मत लो मैंने इस से पहले भी तुमारी मॉम को मनाया है और पटाया है मैं इस पांच मैने के टाइम में भी तुमारी मॉम को मना लूँगा और हम दोनों वापस से एक दूरसे के साथ रहना शुरू कर देंगे जिस पर कुकु भी खुश हो जाता है और दोस्तों यहां पर इस फिल्म की हैपी एंडिं झाल